ये जो लाशों से भरी पिक्चर आपको दिख रहा है जगह-जगह पसरा हुआ, ये हो सकता है कि आपको लगता हो कि ये किसी पिक्चर का सीन है, लेकिन आपको बता दूँ कि कोरोना एक ऐसा पहला बीमारी है जिसके कारण यदि आप इसके ग्रस्त हो गए तो आपके लाश के आसपास भी कोई भटकना नहीं चाहेगा। आपको कोई कंधा देने वाला तो दूर, आपके जनाजे पर कोई चला जाए ये भी बहुत बड़ी बात होगी। इसके लिए भी वो हजार बार सोचेगा, सौ बार नहीं, हजार बार। और हर इंसान की एक सपना होता है कि यार जीते जी तो नहीं, लेकिन कम से कम आखिरी वक्त पर लोग उनके जनाजे पर जरूर आए। ये हक भी आप खो दोगे। रीति रिवाज से आपका दाह संस्कार किया जाए ये तो बहुत दूर की बात है। सरकार इसकी इजाजत भी नहीं देगी कि आप रीति रिवाज से आपका दाह संस्कार किया जाए। तो बेहतर नहीं है कि आप अपने आप को महफूज करो, अपने परिवार को महफूज करो, अपने समाज को महफूज करो, अपने देश को महफूज करो। यदि आप महफूज होगे तो आपका परिवार महफूज होगा, अगर आपका परिवार महफूज होगा तो आपका समाज, और आपका समाज महफूज हुआ तो हमारा देश ऑटोमेटिक महफूज हो जाएगा। इसके लिए जरूरी है कि आप सरकार के साथ कंधे से कंधा मिलाकर लॉकडाउन को ईमानदारी से अपनाएं, उसकी पालना करें। अपने घर से ना निकलें अगर जरूरत नहीं है। किसी भी तरह भी मानता हूं अभी दिक्कत होगा, दिक्कत का समय है, लेकिन जितना हो सके संघर्ष का समय है, लेकिन इस संघर्ष के समय में डटकर सरकार के साथ मिलकर चलिए। विरोधी भाव मत रखिए, कुछ गलत प्रचार मत कीजिए, लोगों को जितना हो सके मदद कीजिए। आपके मान लीजिए कई काम वाले हैं, आपके घर में काम करने वाले होंगे, वो अब आ नहीं सकते कुछ दिन के लिए, तो जितने दिन नहीं आ सकते आप उनका सैलरी मत काटिएगा, क्योंकि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है। आपदा ही ऐसा है तो क्या किया जाए। तो आपसे ये भी रिक्वेस्ट है कि आप अपने काम वालों को पैसे जरूर दें, पैसे ना काटें छुट्टियों के। धन्यवाद।